तो देखिए आज मैं आपके लिए फिर से एक मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये बहुत ही बढ़िया मिठाई है, टेस्टी भी है और हेल्दी भी है। बहुत ही हैल्दी मिठाई है और मार्केट में आप लेने जाएंगे तो बहुत ही महंगी मिलती है ये मिठाई, लेकिन घर पर हम इसे बहुत इजी तरीके से बनाएंगे और हमारी रसोई में वो सभी सामान होंगे जो हमारी इस मिठाई में लगने वाले हैं। और ये बहुत ही दानेदार बनती है, बहुत सॉफ्ट होती है, मुंह में जाते ही घुलने वाली है। ये देखिए कितने अच्छे हमारी जो मिठाई है बनकर तैयार हुई है। देखिए इसके दाने देखिए कितने अच्छे हैं, देखिए। और इस बर्फ़ी को बोला जाता है डोडा बर्फी। तो चलिए बना लेते हैं।
नमस्कार, मैं रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा।
तो देखिए इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप अंकुरित गेहूं लिया है, इसे स्प्राउट भी कहते हैं। ये देखिए मैंने इन्हें अंकुरित किया है और एक कप लिया है। आप चाहे तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अगर आपको इसे गेहूं को अंकुरित करना नहीं आता है तो वीडियो के लास्ट तक देखिएगा, वीडियो में मैंने वो मेथड भी बताया है। तो अब इसे क्या करना है, हमें पीसना है। और इसे कैसा पीसना है, दरदरा पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक मत कीजिएगा। तो चलिए इसे सबसे पहले पीस लेते हैं। और यहाँ देखिए मैंने इसे पीसा है। इसे पीसते समय अगर आपको लगे तो एक से दो चम्मच दूध या पानी ले सकते हैं। मैंने कुछ भी नहीं लिया है, मैंने ऐसे ही पीस लिया है इसे। ये देखिए, और मोटा मोटा ही पीसा, यानी कि दरदरा दरदरा। तो यहाँ मैंने खाली कढ़ाई ली है और इस कढ़ाई में इसे डाल देंगे। जो हमने गेहूँ पीसे हैं उसे डाल देते हैं। गैस चालू नहीं किया है मैंने अभी। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो चम्मच दही, यानी कि कर्ड, और इसे अच्छे से मिला देते हैं। दही आपका खट्टा नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, वरना मिठाई ख़राब हो जाएगी। और इसे अच्छे से मिला देते हैं। इसके मिलाने के बाद ही हम गैस को चालू करेंगे। तो देखिए, और दही क्यों डाल रही हूँ इसका रीज़न मैं आपको आगे बताऊँगी। गैस मैंने चालू कर दिया है और अब इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लेते हैं। ये देखिए लगातार चलाते हुए भूनिएगा और कढ़ाई भी भारे तले की ही लीजिएगा। ये देखिए लगातार चलाते हुए मैं इसे भून रही हूँ। ये देखिए, और इसे कैसे मोटा मोटा रखा है, देखिए बारीक नहीं किया है मैंने ज़्यादा। इस मिठाई की खासियत यही है, इसमें थोड़े दाने से होते हैं। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुकी है और ये अच्छे से भुन भी चुका है।
तो अब मैंने यहाँ पर दूध लिया है, तो यहाँ मैं एक किलो दूध डालने वाली हूँ। और ये दूध जो है फुल फैट वाला दूध है। और दूध आप कोई सा भी ले सकते हैं, पैकेट का ले सकते हैं या फिर आप भैंस का या गाय का। मेरे यहाँ पर भैंस का दूध आता है तो मैंने वही लिया है। और इसे लगातार चलाते हुए ये देखिए नीचे तक चलाइएगा, वरना जो गेहूं है नीचे जाकर चिपक जाएंगे तो मिठाई अच्छी नहीं बनेगी। और इसमें उबाल आने देती हूँ, फिर उसके बाद दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, और यहाँ पर देखिए उबाल आ चुका है अच्छे से। और ये देखिए अब यहाँ देखिए दाने से बन रहे हैं। दही इसीलिए डाला था हमने ताकि ये थोड़ा दूध फट जाए हमारा और इसमें दाने बन जाए। इस मिठाई में जो दाने होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, यानी कि अगर दाने नहीं बनेंगे तो आपकी मिठाई अच्छी नहीं बनेगी, एकदम मार्केट जैसी नहीं बनेगी। अगर आपका दूध नहीं फटा है, यानी कि ये दूध नहीं फटा, तो आप क्या कर सकते हैं, एक से दो बूंद नींबू के रस की ले सकते हैं। बिल्कुल एक से दो बूंद ही लीजिएगा, ज़्यादा मत लीजिएगा, वरना ज़्यादा फट जाएगा तो अच्छा नहीं रहेगा। और अगर नींबू नहीं डाल सकते तो विनेगर ले लीजिएगा। तो चलिए मैंने उसे अलग गैस पर उठाकर रख दिया है। और यहाँ पर हम बनाएंगे लिक्विड ग्लूकोज। ये मार्केट में भी मिल जाता है, लेकिन हम घर पर ही बना रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने चार चम्मच चीनी ली है और तीन चम्मच मैं इसमें डालने वाली हूँ पानी, और इसे चलाते हुए पकाएंगे। चीनी को मेल्ट करेंगे, हिलाते हुए मेल्ट कीजिएगा, नीचे चिपक जाएगी वरना। ये देखिए, और मिठाई को मैंने अलग गैस पर रख दिया है। और यहाँ पर देखिए नींबू लिया है आधा छोटा चम्मच, ताकि हमारी जो चीनी है यानी कि चाशनी एकदम जमे ना। और इसे ये देखिए अच्छा उबाल आ रहा है इसमें। अभी इसे और पकाना है हमें। ये देखिए इस तरह से आप चेक करेंगे ना तो इसमें तार सा बनेगा। अभी कुछ भी नहीं बन रहा है क्योंकि अभी अभी इसमें उबाल आया है, तो इसे पकने देते हैं। ये देखिए तार नहीं बन रहा है ना, और पकने देते हैं। तो चलिए इसे फिर से चेक करते हैं। और यहाँ देखिए थोड़ा थोड़ा मुझे तार नज़र आया, इसकी लास्ट ड्रॉप जो गिर रही है ना उसमें तार दिखेगा आपको। ये देखिए थोड़ा सा और पकाएंगे। और इसे चेक करने का अलग एक तरीका और है, वो मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए, देखिए लास्ट ड्रॉप जो गिर रही है ना एकदम तार बनकर गिर रही है। ये देखिए, तो अगर इस तरह से नहीं पता चलता है तो चलिए एक तरीका और बताती हूँ। कटोरी में पानी लीजिए। यहाँ देखिए मैंने कटोरी में पानी ले लिया है और इसमें थोड़ी सी हम ड्रॉप डालेंगे उसकी चाशनी की। ये देखिए अगर ये घुल जाती है तो आपकी चाशनी तैयार नहीं हुई, और अगर इस तरह से इकट्ठी हो जाती है, देखिए इकट्ठी हो गई है कटोरी में, देखिए घुल नहीं रही है पानी के साथ, तो यानी कि लिक्विड ग्लूकोज तैयार हो चुका है। ये देखिए एकदम जेल की तरह हो जाएगा। ये देखिए मेरे हाथ में किस तरह से आ गई है चीनी। ये देखिए जेल की तरह बन गया ना, तो ये लिक्विड ग्लूकोज बनकर तैयार है। तो गैस को ऑफ कर देते हैं। तो यहाँ मैंने गैस को ऑफ कर दिया है। तो चलिए इसे अलग से कटोरी में निकालेंगे और देखिए, ये देखिए, अब देखिए तार आपको अच्छे से दिखेगा। चलिए इसे कटोरी में निकाल लेते हैं। यहाँ मैंने कटोरी में से निकाल लिया और ये देखिए मार्केट जैसा बनकर तैयार हो चुका है। ये अभी और थिक हो जाएगा ठंडा होने के बाद, अभी गर्म है ये। तो चलिए मिठाई देख लेते हैं आप। और यहाँ देखिए ये दूध थोड़ा गाढ़ा हो गया है, ये देखिए, और बढ़िया से इसमें दाने भी बन चुके हैं। तो अभी इसे और पकाना है हमें, अभी ये पूरी तरह से तैयार नहीं हुई है। तो चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून दूध लिया है और इसमें मैं डालने वाली हूँ एक चम्मच कोको पाउडर। कोको पाउडर ये वही है जो हम केक वगैरह में यूज़ करते हैं ना, वही कोको पाउडर है। अगर आपके पास नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, जो बच्चों वाला कॉम्प्लान वगैरह आता है उसे बारीक पीस कर वो भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कलर लिया है, यानी कि फूड कलर लिया है, दो से तीन ड्रॉप ही डाल रही हूँ मैं। और ये रेड फूड कलर है, इससे जो हमारी मिठाई है ना उसमें कलर एकदम मार्केट जैसा आएगा। पर ये डालना ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डालिए, वरना रहने दीजिए। ये देखिए दूध अच्छे से सूख चुका है, ये देखिए, और इसमें कितने अच्छे दाने बनकर तैयार हुए हैं। अब यहाँ पर मैंने गुड़ लिया है और उसे ग्रेट करके लिया है और एक कप गुड़ लिया है। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसकी जगह अगर आप गुड़ पसंद नहीं करते हैं तो देसी खांड डाल सकते हैं या फिर आप चीनी भी डाल सकते हैं। लेकिन मैं ये कहूँगी इस मिठाई को टेस्टी और हेल्दी बनाने के लिए आप इसे गुड़ का इस्तेमाल कीजिए। तो यहाँ मैं थोड़ा-थोड़ा करके गुड़ इसमें डाल रही हूँ। ये देखिए, तो इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करते हुए मैंने गुड़ को इसमें डाला है। गुड़ से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। लेकिन अगर आप गुड़ पसंद नहीं करते, आपके घर में कोई गुड़ को अच्छा नहीं लगता किसी को गुड़, तो फिर आप यहाँ पर चीनी भी ले सकते हैं या देसी खांड भी ले सकते हैं। मैंने इसे हर तरह से ट्राई किया है, लेकिन गुड़ में मेरे बच्चों को, मुझे बहुत ही बेस्ट लगती है ये मिठाई। और ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किसमें बनाना चाहते हैं। तो ये देखिए इसे पकाते पकाते उसका कलर देखिए कितना अच्छा आ गया। अगर आप चाहें तो कलर को अवॉइड कीजिएगा और आप इसी तरह से इसे रख सकते हैं, लेकिन मैं एकदम हलवाइयों जैसी बना रही हूँ तो ये डाल लेते हैं। ये देखिए डाल दिया मैंने। <clears throat> आप नहीं डालना चाहते हैं तो कोई बात नहीं है, वो कलर भी अच्छा लग रहा था, लेकिन हम मार्केट जैसे बना रहे हैं तो कलर डाल रहे हैं। वैसे अगर आप घर में बनाते हो तो कलर कम ही डाल दीजिए। और यहाँ पर जो लिक्विड ग्लूकोज बनाया था हमने वो भी इसमें डाल देंगे। देखिए कितना गाढ़ा हो गया है।
और लिक्विड ग्लूकोज डालने से क्या होता है, हमारी जो मिठाई है उसमें अच्छी शाइन आ जाती है। हलवाई लोग इसे ज़रूर डालते हैं और इस मिठाई में तो ख़ास तौर से डाला जाता ही है। तो चलिए इसे मिला लेते हैं और देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। अब यहाँ पर डालेंगे हम इसमें आधा कप नारियल का बुरादा, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। एक छोटा चम्मच जावित्री का पाउडर लिया है, यानी कि जायफल का पाउडर, और एक छोटा चम्मच ही इलायची पाउडर लिया है। इन सबको अच्छे से मिला लेते हैं। जो जायफल है उसका टेस्ट इसमें बहुत ही गजब आता है। आप नहीं खाते हैं तो मत डालिएगा, लेकिन आप इसको स्किप करेंगे तो इसका टेस्ट थोड़ा अलग लगेगा, यानी कि जायफल से इसका टेस्ट बहुत निखर कर बाहर आता है। और ये देखिए इसमें दाने देखिए आप, इसका कलर देखिए एकदम हलवाइयों जैसा लग रहा है। अगर आप ज़्यादा विनेगर या नींबू का इस्तेमाल कर लेंगे तो दाने बहुत बड़े हो जाएंगे, तो आपकी मिठाई अच्छी नहीं बनेगी। और इस समय ये दाने देखिए, इसी तरह के दाने आपकी मिठाई में होने चाहिए। तो चलिए इसमें घी डाल लेते हैं। तो यहाँ दो चम्मच घी डालूंगी मैं, और ये बहुत ही कम घी में बनकर तैयार होती है ये मिठाई। ये दो चम्मच ही डाले हैं मैंने देखिए, और इसे अच्छे से मिला देते हैं। और अभी इसे और पकाना है हमें, और कुछ ड्राई फ्रूट भी लेंगे। तो यहाँ मैंने काजू और बादाम को दरदरा दरदरा कूटा है। आप चाहे तो कट करके डाल सकते हैं या बारीक पीस कर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने थो-, थोड़ा दरदरा रखा है ताकि इसका क्रंच आए मुंह में तो अच्छा लगे। और अब इसे अच्छे से पकाते हैं, जब तक ये कढ़ाई ना छोड़े तब तक इसे पकाएंगे। अभी देखिए कितना पतला हलवा सा लग रहा है आपको। और ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है। आप इसे इस तरह से भी इंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए अब ये कढ़ाई को थोड़ा-थोड़ा छोड़ने लगा है, लेकिन अभी नहीं हुई है ये तैयार, थोड़ा और पकाएंगे इसे। और मैंने कहा था ना कढ़ाई भारी तले की लीजिएगा। मैं पास से दिखाती हूँ आपको। ये देखिए एकदम कलाकंद जैसा लग रहा है। जब आप इस मिठाई को बनाएंगे ना, बहुत ही ज़बरदस्त लगने वाली है, सारे इसके फ़ैन हो जाएंगे। और इसके इंग्रेडिएंट्स आपको तो घर में ही मिल जाएंगे, बाहर से लाने की ज़रूरत ही नहीं है आपको कुछ भी। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है। तो थोड़ा सा इसे और पकाएंगे और इस स्टेज पे आपको उसको लगातार चलाना है, छोड़िएगा मत बिल्कुल भी। तो इसे निकालने के लिए मैंने यहाँ पर बटर पेपर लिया है और उसके ऊपर मैंने घी लगा लिया है। ये देखिए आप चाहे तो थाली में निकाल सकते हैं, मैं इसी पे निकालूंगी इसे। तो ये देखिए किस तरह से कढ़ाई को छोड़ने लगी है और एकदम इकट्ठा होने लगी है। देखिए बढ़िया से तैयार हो चुकी है मिठाई। अरे किस तरह से स्मूथ स्मूथ सी लग रही है एकदम। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं।
ये देखिए मैंने बटर पेपर पे से निकाल लिया। बटर पेपर पे निकालते हैं ना तो बहुत ईजी हो जाता है इसे। ये देखिए सारी इसी पे निकाल लेती हूँ मिठाई में और यहाँ मैंने सब निकाल लिया अच्छे से। और अब इसे स्क्वायर ही रखिएगा, काटने में आसानी हो जाएगी। ये देखिए, और इसे थोड़ा मोटा ही रखिएगा क्योंकि मार्केट में थोड़ी मोटी ही साइज़ में मिलती है, पतला मत कीजिएगा बिल्कुल भी। ये देखिए, ये देखिए मैं इसे पैचुले से इस तरह से दबा कर इसे एकदम स्क्वायर जैसा बनाएंगे। देखिए मैंने एकदम इसे जमा दिया है। देखिए किस तरह से। आप इस पर चाहे तो थोड़े ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। ये देखिए, और इसे इस तरह से मोटा रखा है। आप चाहें तो काजू या बादाम थोड़े थोड़े इस तरह से डाल दीजिएगा। मैं तो आपको सिर्फ डालकर दिखा रही हूँ, मैं इसको बाद में डेकोरेट करने वाली हूँ, अभी नहीं डालूंगी। तो आप इसे दो से तीन घंटे इसी तरह से छोड़ दीजिएगा, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है, वैसे ही जम जाएगी। और उसके बाद इसे कट करके इंजॉय कीजिएगा। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त दिख रही है ना हमारी मिठाई, तो बन चुकी है।
तो देखिए गेहूं को अंकुरित करने के लिए मैंने यहाँ एक कप गेहूं लिया है। जो गेहूं तो सबके घर में मिल ही जाता है। तो इसे क्या करना है, हमें भिगो कर 24 घंटे के लिए इसे रख देना है। पानी में डालकर अच्छे से धोकर भिगो कर रख दीजिए। तो 24 घंटे बाद मैं आपको इसे दिखाती हूँ। यहाँ देखिए किस तरह से फूल गया है गेहूँ और किस तरह से टूटने लगा है। ये देखिए, तो देखिए किस तरह से टूट रहा है, ये अच्छे से पक यानी कि फूल चुका है। भिगोकर हमने तैयार किया है जो। अब आगे क्या करना है, हमें इसे अंकुरित करना है। तो यहाँ पर मैंने खाली छन्नी ली है इस तरह की, देखिए, और इसमें जो हमने गेहूं भिगो कर रखे थे वो मैंने कपड़े में डाल लिए हैं। ये देखिए इस तरह से, और इसी कपड़े में लपेट कर इसे रखेंगे। तो देखिए मैं इसमें इसको ढककर इसमें मैं रख रही हूँ। और ये कॉटन का कपड़ा है, यानी कि सूती कपड़ा लिया है मैंने। और ये देखिए कपड़ा भी सूखा है और यहाँ पर मैंने पानी लिया है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे गीला करेंगे और आप बीच-बीच में इसे थोड़ा-थोड़ा पानी छिड़कते रहिएगा। जब आपको ड्राई लगे कपड़ा के सूख चुका है तो थोड़ा पानी डाल दीजिए और आप इसे दो दिन तक इसी तरह से छोड़ दीजिए। तो चलिए दो दिन बाद मैं आपको दिखाऊंगी। और यहाँ देखिए, ये देखिए कितने अच्छे से अंकुरित हो चुके हैं हमारे गेहूँ। अगर आपको ज़्यादा अंकुरित करने हैं तो एक दिन और बढ़ा दीजिए, एक दिन के लिए इसे और छोड़ दीजिए। देखिए कितने अच्छे से अंकुरित हुए हैं। और इन गेहूं को आप सलाद के रूप में भी खा सकते हैं, सैलेड में डालकर खा सकते हैं, इन्हीं की सैलेड बनाकर खा सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल इसके हम मिठाई बनाने वाले हैं। तो हमारे गेहूं तो तैयार हो चुके हैं, अंकुरित गेहूं है ना। बहुत इजी इन्हें अंकुरित करना।
रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।